Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे चैनल 222 Tarot Hindi Urdu पे और आज मैं रीडिंग करूँगी पिक अ कार्ड। Um, आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स क्या हैं? आप लोग बहुत रिक्वेस्ट कर रहे थे इस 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 रीडिंग का कब से। आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स क्या हैं, उनकी इंटेंशंस आपके साथ क्या हैं, रिलेशनशिप को लेके क्या है, क्या आपको वेट करना चाहिए या आपको मूव ऑन करना चाहिए, क्या आपकी उनके साथ रिकन्सिलिएशन होगी या बस ये रिलेशनशिप अब ख़त्म हो गया। तो इस रिलेशनशिप का अब ट्रूथ क्या है, इसकी रियलिटी क्या है और आप कब आप दोनों एक दूसरे के साथ यूनियन में आएंगे या वो कब आपसे कांटेक्ट करेंगे। तो ये है आज की रीडिंग। सब कुछ आपको बताऊंगी मैं इसके बारे में, आपके रिलेशनशिप के बारे में, उनकी फीलिंग्स, आपकी फीलिंग्स, आप क्या चाहते हो, वो क्या चाहते हैं, फिर ब्लॉकेज क्या है और क्या वाकई यूनियन होगी या रिकन्सिलिएशन होगी या बस आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, आपको वेट करना चाहिए या मूव ऑन करना चाहिए। ठीक है, तो ये है pile number one from A to N और फिर यहाँ पे है pile number two N to Z. तो आपने चूज़ करनी है अपने लेटर्स में से, या आप इस पाइल नंबर वन और टू को अट्रैक्ट कर रहे हो तो ये चूज़ कर लीजिए। ये ए टू एन है और ये एम टू जेड है, ठीक है, लेटर्स। और आपको अगर जो भी पाइल अट्रैक्ट करिए आप वो चूज़ करो। मैं मिलूँगी आपसे आपकी रीडिंग पे। ये एक जनरल रीडिंग है, रेजोनेट करें, most welcome. Like share and subscribe this channel. आप जितना सब्सक्राइब करोगे इस चैनल को, मैं उतना ही आप लोगों की फरमाइश पे, रिक्वेस्ट पे जो आप रीडिंग्स देखना चाहते हो, जो आपकी फेवरेट्स हैं, वो आप लोगों के लिए लेके आया करूँगी। आपने सब्सक्राइब करना है इस चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए ताकि जब भी इस चैनल पे रीडिंग अपलोड हो, you can must watch it. So let's start the reading. ठीक है गाइज। हेलो पाइल नंबर वन, जिनका A to N letter, letters हैं और ये वाली पाइल आपने चूज़ की है, तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग आप लोगों के लिए। तो देखते हैं इस कार्ड पे क्या है आपके लिए। Wait, don't rush into it, allow nature to take it course. तो आप में से काफ़ी सारे लोगों को वेट करने के लिए बोला जा रहा है। अगर आपके माइंड में था कि मूव ऑन कर जाना चाहिए, तो कुछ लोगों के लिए डेफिनेटली यहाँ पे आंसर है वेट। आपको वेट करना चाहिए, देखना चाहिए कि ये इंसान वाकई आपके लिए कुछ करेगा रिलेशनशिप में या नहीं, वो या वो आपसे थोड़ा सा और टाइम मांगेंगे। We have luminosity, लेकिन उससे पहले आपको अपने ऊपर भी फोकस करना है। इसका मतलब ये नहीं है कि जब आप वेट कर रहे हो तो उन्हीं के ऊपर फोकस करो, ठीक है। तो आपका पूरा फोकस अपने ऊपर होना चाहिए। विद this luminosity आप देख सकते हो कि आप, आपको अपनी कैरियर पे, अपनी स्टडी पे, अपनी सेल्फ ग्रोथ पे, अपने कॉन्फिडेंट लेवल पे भी वर्क करना चाहिए। आपको अपने इंडिविजुअली अपने आप पे ग्रूम करना है जब तक आपके पार्टनर रेडी हो जाते हैं इस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने के लिए। Now let's see more कि आपके पार्टनर की इस वक्त एनर्जी क्या है, ठीक है, इस रिलेशनशिप को लेके या उनका फ्यूचर को प्लान्स क्या हैं, क्या चल रहा है आप दोनों के कनेक्शन में इस वक्त। We have a man holding a coin, ठीक है? तो आप में से काफ़ी सारे लोग आपके पार्टनर की इस वक्त जो एनर्जी है आप देख सकते हो कि उनका एनर्जी जो है या फोकस जो है उनका वो इस वक्त कैरियर पे हो सकता है, मैन होल्डिंग अ कॉइन। तो वो ज़्यादा फोकस जो है उनका अपने फाइनेंसिस पे है इस वक्त। आ, वो चाह रहे हैं कि उनके फाइनेंसिस पहले सही तरीके से स्टेबल हो जाएं, या जॉब पे है या कैरियर पे है इस वक्त, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए ये इंसान डेफिनेटली आपको सीरियस ऑफ़र करना चाहता है जब वो रेडी होंगे, क्योंकि अभी हो सकता है कि उनकी एफ़र्ट जो है वो फाइनेंसिस है या अपने आप को फाइनेंशियली अबंडेंट करना है। Let's see from this oracle card कि आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है। आपके पार्टनर अर्थ साइन हो सकते हैं, टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन। आप हो सकता है बहुत ज़्यादा बटरफ्लाइज देख रहे हो, ठीक है, या ह्यूमिंग बर्ड, आप उनकी आवाज़ सुन रहे हो, बर्ड्स की ज़्यादा आप नोटिस करते होगे, या फ्लावर्स, ठीक है, ये चीज़ें आप नोटिस कर रहे होगे। We have regeneration number 46। या कुछ लोगों के लिए ये आपका पास्ट लवर है, आप दोनों बिल्कुल आ, आपका रिलेशनशिप जो है वो शायद ख़त्म हो गया था, ठीक है, या आपका एक्स हो सकता है जिसके बारे में आप जानना चाहते हो। आप दोनों के इस वक्त कॉन्टैक्ट बिल्कुल भी नहीं है, आ, आपका रिलेशनशिप शायद ख़त्म हो गया था, या इस वक्त आप सेपरेशन में हो, आप इनसे कांटेक्ट में बिल्कुल नहीं हो। और या आपके पार्टनर ने डेफिनेटली इस वक्त आ, उनका फोकस जो है वो अपने लाइफस्टाइल को बिल्ड करने में है, अपने फ्यूचर को बिल्ड करने में है। Now let's see uh, उनकी फीलिंग्स क्या हैं। We have this could be the one, you have already met the romantic partner. So कुछ लोगों के लिए ये ये पार्टनर आपका वन एंड ओनली पार्टनर हो सकता है, ठीक है। या we also have let go of control issues. तो आपके पार्टनर आपको चाहते हैं कि आप उनको कंट्रोल करने की कोशिश मत करो और टाइम को भी कंट्रोल करने की कोशिश मत करो, ठीक है। मतलब जब वो रेडी होंगे तो definitely they will give you this commitment, और शायद इसलिए आपको वेट करने के लिए बोला जा रहा है। लेकिन अगर आप वेट नहीं कर सकते हो तो ऑब्वियसली ये आपकी हमेशा अपनी फ्री चॉइस होती है कि आप किसी का वेट करना चाहते हो, या अगर आपके पास बेटर ऑप्शंस हैं तो you can move on. So लेकिन आपका पार्टनर चाहता है कि कंट्रोल करने की कोशिश मत कीजिए, ना उनको ना उनके रिलेशन इस रिलेशनशिप को, क्योंकि वो डेफिनेटली इस रिलेशनशिप पे वर्क करना चाहते हैं, या आपको इस रिलेशनशिप को चांस देना चाहिए अगर ये आपका पास्ट लवर है, ठीक है। लेकिन उससे पहले या तो आपको अपने एक्स को रिलीज़ करना पड़ेगा या आपके पार्टनर को एक्स को रिलीज़ करना पड़ेगा, या कुछ लोगों के लिए आपको वो पास्ट वाली जो भी आपके दरमियान में झगड़ा हुआ, जो प्रॉब्लम्स थी, या जिस वजह से आपका ब्रेकअप हुआ, उन चीज़ों को आपको रिलीज़ करना पड़ेगा, ताकि आप जब दोबारा यूनियन में आओ या आपकी रिकन्सिलिएशन हो तो आप उन मिस्टेक्स को रिपीट ना करो, वरना फिर आपका सेपरेशन हो जाएगा, ठीक है। तो शायद इसलिए आपके पार्टनर आपको कहना चाहते हैं दैट वेट कीजिए और उनको सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिए।
Now let's see मज़ीद आप लोगों के रिलेशनशिप में क्या हो रहा है या क्या होगा और आपके पार्टनर uh, की एनर्जी क्या है, करंट फीलिंग्स उनकी क्या हैं, वो क्या सोच रहे हैं इस वक्त। वी हैव अ अफेयर, तो कुछ लोगों के लिए um, आप दोनों का अफेयर हो सकता है, थर्ड पार्टी हो सकती है आप दोनों के दरमियान में, या आप थर्ड पार्टी हो, ठीक है, अगर वो ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, कमिटमेंट में हैं, ठीक है, और आपका उनके साथ अफेयर है, तो डेफिनेटली वो चाहते हैं कि आप इस रिलेशनशिप को वेट करो जब तक वो सोल्यूशन नहीं ढूंढ लेते हैं थर्ड पार्टी का। लेकिन अगर थर्ड पार्टी नहीं है तो अभी शायद वो इस रिलेशनशिप को, शायद आपके रिलेशनशिप को पहले टाइम नहीं दे रहे थे या नाम नहीं दे रहे थे इस रिलेशनशिप को, लेकिन अब शायद जब वापस आएंगे तो टाइम दे, इस इस रिलेशनशिप को नेम देंगे। वी हैव अ मिस्ट्री, या कुछ लोगों के लिए ये छुपा हुआ अफेयर था जो लोगों को पता नहीं था, या आपके पा-, आपके जो पार्टनर हैं उनके अगर वो थर्ड पार्टी में थे तो किसी को पता नहीं था आप दोनों का अफेयर था या आप दोनों का रिलेशनशिप था। तो आप चाहते हो कि वो आपको एक्सेप्ट करें सबके सामने, या आपका पार्टनर चाहता है कि आप उन पे प्रेशर मत डालो, लेकिन वो डेफिनेटली इस रिलेशनशिप को क्लोज को जो है वो पब्लिकली रिसीव करेंगे और ओपन करेंगे, लेकिन अभी नहीं, शायद रेडी नहीं है वो। वी आल्सो हैव असेंडिंग, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये पार्टनर सिर्फ आपके साथ छुपा हुआ अफेयर रख सकता है, सीक्रेट अफेयर रख सकता है, तो आपको डेफिनेटली अपने आप को वेट करना चाहिए या इस पार्टनर को रिलीज़ करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि अगर वो ऑलरेडी थर्ड पार्टी में है तो वो इस रिलेशनशिप को सिर्फ एक अफेयर के तौर पे ही रखना चाहते हों। तो अगर वो पार्टनर आपका इस रिलेशनशिप को अफेयर के तौर पे रखना चाहता है, मज़ीद आपको ऑफ़र नहीं करना चाहता कुछ, तो आपको असेंडिंग मतलब आपको खुद चॉइस है अपने रिलेशनशिप को अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये पार्टनर आपको वो चीज़ देगा और उन्होंने प्रॉमिस किया है वो और अपने एक्शन से प्रूव करेंगे, तो आपको वेट करना चाहिए। लेकिन अगर थर्ड पार्टी नहीं है तो डेफिनेटली तो इनका वेट करना चाहिए, क्योंकि वो डेफिनेटली इस रिलेशनशिप को चांस देंगे। वी हैव अ फॉरगिवनेस, या कुछ लोगों के लिए या तो आपको इनको माफ़ करके आपकी रिकन्सिलिएशन हो जाएगी, या कुछ लोगों के लिए आपको इस रिलेशनशिप को माफ़ करना पड़ेगा और आगे मूव ऑन करना पड़ेगा अगर ये पार्टनर ऑलरेडी किसी और के साथ है तो। ठीक है, ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। और आप उनकी हमेशा एक मिस्ट्री अफेयर या मिस्ट्री गर्ल ही रहोगे। तो अगर आपको इस तरह का रिलेशनशिप नहीं चाहिए तो आपको उनसे बात करनी चाहिए, और जब वो आपके पास आएँ और स्टिल आपको कुछ नहीं देना चाहते या प्रपोज़ नहीं कर सकते दुनिया के सामने, तो आपको डेफिनेटली इस रिलेशनशिप से आगे बढ़ना है। उन इस रिलेशनशिप को एक कार्मिक पार्टनर के तौर पे देखिए और मूव ऑन कीजिए। लेकिन अगर ये पार्टनर थर्ड पार्टी में नहीं है और आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता है और आपको डेफिनेटली इस रिलेशनशिप को लोगों के सामने लाएगा, तो आपको उनको माफ़ करना चाहिए और रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करना चाहिए, उनको फॉरगिव करना चाहिए। बट वी हैव ऑब्सेशन, या तो ये आपका ऑब्सेशन हो सकता है, ठीक है, या उनका, उनको आपके साथ एक ऑब्सेशन है कि वो आपको छोड़ना नहीं चाहते, क्योंकि कुछ लोगों के लिए ये एक साइलेंस जो है वो लवर है, एक साइलेंस, एक mystery type of a connection है जो आप दोनों को जो है सोल्यूशन इसका ढूंढना पड़ेगा। ठीक है, आ, अब देखते हैं कि आपका पार्टनर कब तक आपके पास आएगा, टाइमिंग क्या है।
और कुछ लोगों के लिए आपका ऑब्सेशन हो सकता है कि आप इनको छोड़ नहीं सकते हो, तो ये तो फिर आपकी अपनी एक वीकनेस हो गई कि अगर आपको पता भी है कि ये पार्टनर थर्ड पार्टी में है और आप इनको नहीं छोड़ सकते हो और आप स्टिल वेट कर रहे हो, तो ये आपके लिए एक कार्मिक पार्टनर है फिर। Now let's see कब तक आएंगे। When birds sings, सो हो सकता है um, स्प्रिंग, जब भी जहाँ पे भी आप रहते हो, फॉल, कुछ लोगों के लिए फॉल, ये विंटर सीजन में। And we also have around full moon, तो फुल मून डेफिनेटली कोई भी full moon, around full moon एक अनएक्सपेक्टेड रिटर्न हो सकता है। इन अ फ्यू वीक्स, कुछ लोगों के लिए फ्यू वीक्स में ही आपके पार्टनर आपकी तरफ um, आएंगे। We have you will be happy you waited, या कुछ लोगों के लिए आपको बहुत अच्छा लगेगा, सरप्राइज होंगे कि आपने इस इंसान के लिए वेट किया। You will be happy कि आपने इस इंसान के लिए वेट किया, because this person is worth waiting for. अगर ये थर्ड पार्टी में नहीं है और अगर अभी अब अगर, अगर उन्होंने आपका फोक, उनका फोकस करियर और फ्यूचर पे है तो वो डेफिनेटली वापस आएंगे sooner than you would think. कुछ लोगों के लिए बहुत ही जल्दी आपको एक सरप्राइज़ मिलेगा इस पार्टनर की तरफ से, ठीक है। Now charm से देख लेते हैं कि चार्म्स अगर कुछ बताते हैं आपको इस एनर्जी के बारे में, तो चॉइस आपकी है। वेट यहाँ पे, लेकिन यूनिवर्स की तरफ से आपको वेट बुक करने को बोला जा रहा है और give this relationship a chance, लेकिन उस तरह नहीं जिस तरह से आपने पास्ट में रिपीट की थी मिस्टेक्स। अगर आप दोबारा से वही सेम साइकिल, वही रिपीट मिस्टेक्स करोगे, एक दूसरे को कंट्रोल करने की कोशिश करोगे या रिलेशनशिप को कंट्रोल करने की, और आपका पार्टनर नहीं रेडी या आप नहीं रेडी वो कुछ करने के लिए, तो डेफिनेटली फिर से ब्रेकअप हो जाएगा। तो ऐसे रिलेशनशिप का कोई फ़ायदा नहीं जो फिर ब्रेकअप हो और फिर पैचअप हो और फिर आप हील करके आओ, ये चीज़ नहीं है। और कुछ लोगों के लिए आपके पार्टनर थर्ड पार्टी में हैं जैसे मैंने कहा, और वो इस रिलेशनशिप को आपके साथ सीक्रेट रखना चाहते हैं या बताना नहीं चाहते, डिस्क्लोज नहीं करना चाहते दुनिया को, तो definitely it's a red flag. आपको देखना चाहिए कि ये पार्टनर आपके साथ सीरियस नहीं है। आपको डेफिनेटली अपने लिए स्टैंड लेना चाहिए, उनको बोलना चाहिए that they need to accept you, उनको एक्सेप्ट करना चाहिए आपको सबकी सारी दुनिया के सामने। Now let's see charms आपको क्या कहते हैं इस पार्टनर के बारे में। Let me give you some letters. We have um, S J V, so ये वी जे हो सकते हैं, ठीक है। I am hearing D J, V J, we have S E L, Seely, we have this guitar, so they could be a guitarist, singer हो सकते हैं, गिटार प्ले करते हैं, म्यूज़िक से रिलेटेड हो सकती है उनकी जॉब या आपकी। Some day soon things are going to start working out. तो इस इंसान को डेफिनेटली इंतज़ार है या उनको लगता है कि ठीक सब कुछ ठीक हो जाएगा। We have this yellow stone, तो बहुत पॉजिटिव हैं आप या आपको पॉजिटिव होना चाहिए। Love you with this heart and sorry with this key and lock. तो मुझे लगता है आपके पास की है इस पर्सन के हार्ट की, We also have this broken ring, तो हो सकता है आपका ब्रेकअप हुआ था इनके साथ, ऑलमोस्ट कमिटमेंट तक पहुँचे थे या इस इंसान ने आपको कमिटमेंट नहीं दी। और कुछ लोगों के लिए ये ब्रोकन रिंग ये बात करी है कि इट्स अ थर्ड पार्टी, वो ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में है। So it's a broken ring for you, वो आपको वो चीज़ ऑफर नहीं कर सकते जो ऑलरेडी वो किसी और के साथ हैं। So we have blue stone, throat chakra, हो सकता है इस इंसान का थ्रॉट चाक्रा um, जो है या तो बहुत ओपन है, सिंगर हैं, म्यूजिशियन हैं, एक्टर हैं, या वो स्पीच है, उनका थ्रॉट चाक्रा बहुत ओपन है, स्पीकर हो सकते हैं या कहीं पे भी पब्लिक आई में हो सकते हैं जहाँ पे उनको बहुत ज़्यादा बोलना पड़ता है, या तो उनका थ्रॉट चाक्रा डिस्क्लोज है, मतलब उन फीलिंग एक्सप्रेस करना नहीं आता है। We have this medical field से हो सकते हैं, डॉक्टर हो सकते हैं आप या वो। We also have another guitar, या तो ये इंसान को गिटार प्ले करना अच्छा है या वो इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करते हैं, ठीक है, या सिंगर हैं या उनको प्ले करना अच्छा लगता है ये चीज़ें। We also have this spider, ठीक है, दिस दिस स्पाइडर वेब और आंट, तो डेफिनेटली डिफ़िकल्टी है यहाँ पे आप दोनों के दरमियान में रिलेशनशिप में, ट्रस्ट इश्यूज हो सकते हैं। We also have a best friend, कुछ लोगों के लिए आपका बेस्ट फ्रेंड हो सकता है या आप just as a best friend ही रह सकते हो, ठीक है, या वो आपके एक बहुत अच्छे बेस्ट फ्रेंड ही बन के रहना चाहते हैं। Um, और कुछ लोगों के लिए आपका रिलेशनशिप कंटिन्यू रहेगा but as a best friend, लेकिन लवर तौर पे आप शायद नहीं कर सकते हो। और कुछ लोगों के लिए um, या आपका बेस्ट फ्रेंड था जिसको आपने डेट किया या आप फॉल इन लव हुए रोमांस रोमांटिक रिलेशनशिप में, ओके। तो ये आपकी रीडिंग है, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। हेलो पाइल नंबर टू, जिनका लेटर्स एम टू जी तक थे और पाइल नंबर टू ये आपकी रीडिंग है। Welcome on your reading. Let's see आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनके थॉट्स, क्या सोच रहे हैं, क्या प्लान है, all that stuff. We have embrace, through each other you find the missing piece. तो आप सोलमेट हो सकते हो, आप दोनों एक दूसरे के लिए मिसिंग पीस हो। उनको लगता है कि आप उनकी लाइफ में एक मिसिंग पीस हो और आपको भी लगता है कि उनके बगैर आम, आपकी लाइफ में कुछ मिसिंग है। वी हैव शिवरी, तो ये इंसान काफ़ी रोमांटिक हैं, आपको डेट करना चाहते हैं, आपको डेट पे लेके जाना चाहते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर मुझे लगता है काफ़ी रोमांटिक पार्टनर हैं आपके। और एम्ब्रेस का मतलब यहाँ पे और शिवरी का मतलब यही है कि वो चाहते हैं कि आप उनको एम्ब्रेस करो, इस रिलेशनशिप को एम्ब्रेस करो। और आप में से काफ़ी सारे लोग बहुत जल्दी इस पार्टनर से डेट करने वाले हो, मतलब वो आपकी लाइफ में बहुत जल्दी आने वाले हैं और आपको अपनी ये फीलिंग एक्सप्रेस करने वाले हैं, ठीक है। अगर उन्होंने पहले एक्सप्रेस नहीं की थी तो, तो वो रेडी हैं शायद डेट करने के लिए। कुछ लोगों के लिए ये इंसान आपको गिफ्ट देगा। Now let's see आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स क्या हैं। और अगर आपने उनको ऑलरेडी डेट किया है तो वो चाहते हैं कि आप उनको एम्ब्रेस करो, मतलब वापस अपनी लाइफ में लाओ जैसे आप लोग पहले थे। Now let's see, we have caring connection, wow. So ये डेफिनेटली इंसान आपको डेट करना चाहता है। सिंगल टू मिंगल, अगर ये सिंगल हैं तो वो डेफिनेटली आपके साथ रिलेशनशिप में आना चाहते हैं और काफ़ी केयरिंग कनेक्शन होगा आपके साथ। बहुत रोमांटिक है ये पार्टनर आपका, और या वो रोमांटिक फीलिंग्स आपके लिए फ़ील कर रहे हैं, ठीक है। लड़की भी हो सकती है या लड़का जो भी है, वो आपको डेट करने के लिए रेडी हैं। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे फ्लावर्स जैसे नज़र आ रहे हैं तो वो आपको फ्लावर्स शायद बहुत ज़्यादा देंगे अगर आपको फ्लावर्स पसंद हैं तो, या आपको डेट पे लेके जाएंगे।
कैंडल लाइट डिनर और इस तरह की चीज़ें, गिफ्ट्स देना आपको, तो काफ़ी केयरिंग कनेक्शन होगा आप दोनों का। Romantic, caring, loving, soulmate connection already मुझे फील हो रहा है, रियलाइज़ हो रहा है कि आप दोनों का सोलमेट कनेक्शन हो सकता है। Now let's see, we also have exchanging gifts number 27। या तो या तो आप कैट लवर हो या ये इंसान कैट लवर है। We also have a horse and cat and crow, तो ये कुड बी um, आपके एंजल स्पिरिट एनिमल हो सकते हैं, या आप इनको बहुत ज़्यादा देखते हो या आपको इनके साथ कनेक्शन फील होता है। आप कैट लवर हो सकते हो, आपका पेट एज अ कैट हो सकता है या इनका। We also have exchanging gift, तो ये इंसान डेफिनेटली आपको गिफ्ट देगा मैंने कहा, और आपके लिए बहुत जल्द सरप्राइज़ आने वाला है। कुछ लोगों के लिए अगर आपकी बर्थडे नेक्स्ट बहुत जल्द आने वाली है तो ये इंसान आपको आपकी बर्थडे पे जो है ये गिफ्ट देगा, तो आप सरप्राइज़ हो जाओगे कि ये इंसान आपसे इतना लव करता है, फीलिंग एक्सप्रेस करेगा, आपके लिए गिफ्ट लेके आएगा। कुछ लोगों के लिए प्रपोजल भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स मतलब ये इंसान की लव लैंग्वेज जो है वो गिफ्ट देना हो सकता है, ठीक है, या वो ऑलरेडी आपको गिफ्ट दे चुके हैं, तो इसका मतलब कि आपको समझ आ जानी चाहिए कि ये इंसान आप पे इंटरेस्टेड है। डांसर हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए, या आप डांसर हो तो उनको उनको आपका डांस पसंद है। नाउ लेट्स सी उनकी आपके इस पार्टनर की करंट फीलिंग्स क्या हैं। वी हैव सेपरेशन, तो कुछ लोगों के लिए आप सेपरेशन में हो और ये सेपरेशन बहुत जल्द ख़त्म होगी आप दोनों की। We have finances and career, या इस इंसान ने आपको फाइनेंसेस और कैरियर की वजह से छोड़ा था, या इस वक्त उनका फोकस अपने फाइनेंसेस और कैरियर पे है, या शायद उन्होंने ऑलरेडी एक अच्छी जॉब उनको मिल गई है और अब वो आपको ये अपना गुड न्यूज़ बताना चाहते हैं, आपसे शेयर करना चाहते हैं। प्लेफुलनेस, या तो आप बहुत जल्द इस इंसान को डेट करने वाले हो और ये आपका पार्टनर वापस आपकी लाइफ में आने वाला है। या रिट्रीट, आप दोनों डेफिनेटली एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे, लेकिन बहुत जल्द अब आप एक दूसरे से बात करोगे। नाउ लेट्स सी, मज़ीद देखते हैं आपके रिलेशनशिप में क्या चल रहा है या क्या नेक्स्ट होगा। तो काफ़ी केयरिंग कनेक्शन है आपका, आप दोनों ही एक दूसरे को लाइक करते हो और आप देख सकते हो यहाँ पे इस इंसान की फुल अटेंशन आप पे होगी। तो शायद पहले वो आपको अटेंशन नहीं दे पा रहे थे अपने फाइनेंसेस या कैरियर की वजह से, या वो डिस्टर्ब थे तो उन्होंने ब्रेकअप कर लिया था आपसे, या आप सेपरेशन में थे क्योंकि इस इंसान ये इंसान रेडी नहीं था डेट करने के लिए, शायद आप रेडी है। नाउ लेट्स सी, रनर, या कुछ लोगों के लिए ये इंसान रनर था, आपसे भाग गया था या रिलेशनशिप से भाग गया था, या आप रनर थे, आप भाग गए इस रिलेशनशिप से। We have dark night of the soul, या तो इस इंसान ने फाइनली इस इंसान को रियलाइज़ हो गया कि आप, या and we have a divine timing, लेकिन ये ऐसे आया रिवर्स, तो इसका मतलब टाइमिंग सही नहीं थी आप दोनों में जब आप एक दूसरे को मिले, टाइमिंग सही नहीं था उस वक्त डेट करने का। नाउ लेट्स सी कि मज़ीद आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या हैं। वी हैव अ मिसअंडरस्टैंडिंग, या तो काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग रही हैं आप दोनों के दरमियान में और वो क्लियर करना चाहते हैं ये मिसअंडरस्टैंडिंग।
We have missing you. ये इंसान अब आपको मिस कर रहा है, उनको लगता है कि आप उनके जेन्युइन फ्रेंड थे या जेन्युइन लवर थे। They are missing you and we have between the lines. या ये इंसान डेफिनेटली इस वक्त एक चॉइस में है कि उनको चॉइस, उनको डिसीजन लेना है कि आपके पास आना चाहिए या नहीं, या आप लाइफ में मूव ऑन कर चुके हो, या आप उनको, आप उनको रिलैक्स, आप उनको चूज़ करोगे या नहीं। इस इंसान को इनर चाइल्ड इश्यूज़ हो सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए वो रन करके गए थे, आपसे भाग के गए थे, तो उनको इनसिक्योरिटी हुई होगी पहले। We also have a past life and silence. या ये इंसान काफ़ी साइलेंट था, या इन्होंने आपको साइलेंट ट्रीटमेंट दिया। We also have a past life. तो ये इंसान आपका पास्ट लाइफ का लवर है, अगर आपको बिलीव है पास्ट लाइफ पे तो, तो इनको लगता है कि आपके साथ उनका काफ़ी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, वो, वो छोड़ नहीं सकते इस कनेक्शन को। तो ये इंसान या तो इस पास्ट लाइफ से आपका लवर है या आपका पास्ट लाइफ का सोलमेट है, ठीक है। तो आप इनको ऑलरेडी जानते हो और आपकी फीलिंग्स बहुत स्ट्रांग हैं, आप डेफिनेटली यूनियन में ज़रूर आओगे। अब देखते हैं कि ये इंसान आपसे अपनी फीलिंग को कब एक्सप्रेस करेगा या कब आपकी तरफ आएगा। ये इंसान बहुत साइलेंस है इस वक्त, या इन्होंने आपको साइलेंट ट्रीटमेंट दिया है, मतलब कभी भी अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस नहीं किया है, लेकिन अब करेंगे। और कुछ लोगों के लिए ये इंसान, आम, हमेशा इनसिक्योर रहा है रिलेशनशिप को लेके, तो हमेशा रनर रहे हैं, runner and chaser. We have a surprise is coming. तो ये इंसान डेफिनेटली आपको सरप्राइज़ करेगा। Never ever getting back together. कुछ लोगों के लिए ये इंसान कभी भी वापस नहीं आएगा, क्योंकि हो सकता है कि वो ऑलरेडी उन्होंने डिसीजन ले लिया है कि वो रेडी नहीं है, और कुछ लोगों के लिए ये वापस आएगा इंसान। When it snows, winter, June, कुछ लोगों के लिए सेवन मंथ्स एंड कुछ लोगों के लिए फोर मंथ्स, फोर मंथ्स में। और कुछ लोगों के लिए ये इंसान शायद कभी भी ना आए, ये भी एक मैसेज है, ठीक है, क्योंकि एट मंथ्स हो सकता है उन्होंने किसी और को चूज़ कर लिया या आप किसी और को चूज़ कर लोगे। Now let's see charms क्या कहते हैं इस पार्टनर के बारे में। We have N E O या नो, तो हो सकता है इस इंसान ने आपको नो बोला था, या अब आप इस इंसान को नो बोलोगे। We have E double E, we have just a peachy. तो या रिलेशनशिप काफ़ी स्वीट नहीं था आप दोनों के दरमियान में, काफ़ी सोर था। We also have a ace of cup from this tarot. तो डेफिनेटली ये इंसान आपके साथ एक न्यू साइकिल चाहता है, या कुछ लोगों के लिए एस ऑफ कप का मतलब न्यू लव भी हो सकता है। तो आप किसी न्यू लव को चूज़ करोगे या इसी इंसान इसी इंसान के साथ आप एक नया साइकिल स्टार्ट करोगे। We have the lock तो इस इंसान का दिल ब्लॉक था या इस इंसान ने आपको अपने दिल के अंदर आने ही नहीं दिया। You are safe with me तो शायद ये इंसान अब आपको फाइनली रियलाइज़ करवाएगा कि आप उनके साथ सेफ़ हो या इस इंसान को ट्रस्ट इश्यूज़ थे तो इस इंसान ने आपको अंदर आने ही नहीं दिया अपनी लाइफ में एंटर ही नहीं होने दिया दिल में या अपनी लाइफ में। तो अब शायद उनको रियलाइज़ हो गया है कि आप उनके साथ सेफ़ हो या आपको उनका ट्रस्ट विन करना चाहिए। You got this मैंने जैसे बोला, आपको ये इंसान डेफिनेटली बहुत जल्द मैसेज सेंड करेगा। A surprise is coming message email call okay और कुछ लोगों के लिए I love you ये इंसान आपसे अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेंगे। अनदर लॉक एंड की तो आपके पास की है इस इंसान के हार्ट की आ, तो वो डेफिनेटली अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करना चाहते हैं। और कुछ लोगों के लिए look at this lightning unexpected होगा ये एक सडन होगा आपके लिए शॉकिंग होगा। And we also have this crown तो कुछ लोगों के लिए ये इंसान और आपका कनेक्शन बहुत ही स्पिरिचुअल है और शायद वो रियलाइज़ हो रहा है उनको। And we also have this beautiful purple stone and it's also crown chakra stone तो ये काफ़ी स्पिरिचुअल कनेक्शन है कुछ लोगों के लिए। तो उनको फाइनली रियलाइज़ हो रहा है कि आपका कनेक्शन डेफिनेटली इस दुनिया से हट के है पास्ट लाइफ का है, शायद उनको कुछ ये भी मेमोरीज़ याद आती हैं कि आप दोनों का कनेक्शन ऐसा स्ट्रांग है कि कोई तोड़ नहीं सकता। We also have scorpion तो सन मून राइजिंग स्कॉर्पियो हो सकते हैं आप या वो। We have this white stone तो वो अपने आप को रिलीज़ कर रहे हैं पास से और वापस आना चाहते हैं। And we also have this buttons या वो इस रिलेशनशिप को सीना चाहते हैं, आपके साथ जुड़ना चाहते हैं फॉर एवर के लिए, ठीक है, कुछ लोगों के लिए। तो यह है आपकी रिलेशनशिप रीडिंग ये है आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स और इंटेंशंस। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys.